जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty and banknifty हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट में एक ज़बरदस्त तेज़ी का माहौल केवल बैंकिंग सेक्टर की वजह से हमें आज देखने को मिला। क्योंकि अगर हम IT को देखें तो एक परसेंट की गिरावट, बाकी अगर हम mid cap and small caps को देखें तो आधा परसेंट से लेकर जो है वो पॉइंट टू फाइव परसेंट तक की गिरावट हमें वहाँ भी देखने को मिली। बट जब बैंकिंग ने ठान लिया था कि बैंकिंग को ऊपर ले जाना है मार्केट को, तो जितना वेटेज बैंक्स का है, जितना वेटेज HDFC BANK का है, आ, उसे कोई रोक नहीं सकता। और कल हमने यही डिस्कस किया था कि किस तरीके से HDFC BANK की जो इन्वेस्टर मीट है वो बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट जो है इस बाज़ार के लिए हो सकता है, आगे की डायरेक्शन जो है वो तय कर सकता है। तो कल के लिए हमें क्या प्लान करना है, क्या डेटा जो है हमारे सामने निकल के आ रहा है, और कल banknifty की एक्सपायरी, कल शाम को यूएस फेड के मिनट्स, किस तरीके से सारी चीज़ें जो हम प्लान कर सकते हैं, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग वन थाउजेंड लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ हम लोग बात कर लेते हैं ग्लोबल मार्केट्स की, ठीक है। ग्लोबल मार्केट्स के बारे में काफ़ी सारे लोगों के कमेंट आते हैं कि सर आप ग्लोबल मार्केट्स के बारे में थोड़ा ज़्यादा चर्चा करते हैं या न्यूज़ फ्लो के बारे में आजकल थोड़ा ज़्यादा चर्चा कर रहे हैं। आ, वो चीज़ें जो है उस हद तक जो है हमारे काम नहीं आ रही, क्योंकि बाज़ार जो है वो लीनियर जो है वो ऊपर जा रहा है। और अगर मैं ये चीज़ें की बात नहीं करता तो मेरे ऊपर आरोप लगते हैं कि मैं हमेशा बुलिश व्यू रखता हूँ। देखो लॉन्ग टर्म में आप मेरे को ब्लेम करते हो क्या, मतलब लॉन्ग टर्म में हर आदमी जो इंडिया में इंडिया पे ट्रस्ट करता है, इंडिया की इकोनॉमी पे ट्रस्ट करता है, अपने देश के ऊपर ट्रस्ट करता है, वो बुलिश ही रहेगा लॉन्ग टर्म के अंदर, क्योंकि हमको पता है हिस्टोरिकली शेयर मार्केट ऊपर गया है, ठीक है। इतने क्रैशेज आए, वॉर्स हुए, you know कितने सारे पेंडेमिक्स आ गए, मार्केट ऊपर जाता है, ये अपने को सब पता है। बट जो बड़े करेक्शंस होते हैं, बड़े या फिर ट्रिगर होते हैं सेल ऑफ के, उसको किस तरीके से अपने को पहचानना है, कहाँ पे हम लोगों को थोड़ा सतर्क रहना है, वो सारी चीज़ें अपने को देखनी होती है और वही चीज़ें हम देखने की कोशिश करते हैं। कल मैंने आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ बोली थी HDFC BANK, और आज अगर आप देखोगे जितने भी प्लेटफॉर्म्स होंगे आपको यही चीज़ दिखाई देगी। सुबह सुबह जो एनालिस्ट मीट के बाद सिटी ग्रुप की तरफ से जो है वो HDFC BANK के ऊपर बाय रेटिंग आई और उसके बाद 44% का जो अपसाइड टारगेट है वो सिटी ग्रुप की तरफ से जो है वो दिया गया एनालिस्ट के द्वारा। तो एक अपग्रेड जो है वो आया HDFC BANK के स्टॉक के ऊपर सिटी ग्रुप की तरफ से। रीज़न जो HDFC BANK की इन्वेस्टर मीट थी उसमें बहुत सारी पॉजिटिव चीज़ें बोली गई फॉर द फ्यूचर. और लास्ट वीडियो में हमने क्या डिस्कस किया था कि HDFC BANK के फ्यूचर के बारे में क्या बोला जाता है, वो ना ही सिर्फ डिसाइड करेगा कि बैंक्स, HDFC जो बैंक है उसके लिए कितना पॉजिटिव है, ये पूरे बैंकिंग सेक्टर, सेक्टर के लिए कितना पॉजिटिव है, ये जो है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी। ठीक है, अब इसमें आ, कुछ लोगों का सवाल होगा या आएगा, जाहिर सी बात है कि यार उनके बोलने से क्या है, अगर आप किसी कंपनी में जो है वो बड़ा हिस्सा रखते हो या फिर आपकी खुद की कंपनी है मान लीजिए, आप कभी ये तो बोलोगे नहीं ना कि भाई आगे की सिचुएशन थोड़ी ख़राब दिखती है या कंपनी हमारी थोड़ा जो है वो दिक्कत हो सकती है, ये सारी चीज़ें, तो वही है। बट ऑनेस्टली जिस हिसाब से उन्होंने समझाने की कोशिश करी, उसके बाद जो सिटी ग्रुप का एक अपग्रेड आया, उसके बाद आज ऑपरेटर्स ने ठान लिया था कि banking stocks को ऊपर रखना है, चाहे ग्लोबल फ्यूचर्स 100 पॉइंट नीचे डाउ हो, 120 पॉइंट नीचे नैस्डैक हो, यूरोप आधा परसेंट जो है वो नीचे हो, जापान जो है वो आधा परसेंट नीचे हो, हांगकांग जो है वो चाहे एक परसेंट नीचे हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर ऑपरेटर ने ठान लिया है फिर nifty के एक्सपायरी के दिन, और आज HDFC BANK की ये जो खबरें आई हैं और सिटी ग्रुप की जो है वो बाय रेटिंग जो अपग्रेड हुई है, इसके बाद मार्केट को ऊपर लेके जाना है, स्पेशली बैंकिंग सेक्टर को, तो वो ऊपर लेके गया। ठीक है, ये आप लोगों को मानना पड़ेगा। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ news back of the mind रखो, बट अगर प्राइस कुछ बोल रहा है तो उसके ऊपर हम लोगों को फॉलो करना चाहिए, और यही चीज़ आज डेफिनेटली होती हुई दिखाई दी है। अब कल banknifty की एक्सपायरी है, ठीक है, उसके लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो मेरे को डिस्कस करनी है banknifty की एक्सपायरी को लेकर, वो मैंने टेलीग्राम ग्रुप पे भी आप लोग के साथ आज सुबह साढ़े दस बजे ही शेयर कर दी थी। ठीक है, साढ़े दस बजे मैंने टेलीग्राम ग्रुप, अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, फ्री ग्रुप है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा कुछ भी पेड सर्विस वगैरह कुछ भी ऐसा कुछ नहीं है, तो अगर आप वहीं वहाँ कहीं फंसे हुए हैं तो प्लीज़ वहाँ से एग्जिट कर जाइएगा। ठीक है, ये अपना जो है वो मेन ग्रुप है, यहीं पे मैं सारी अपडेट्स वगैरह देता हूँ। यहाँ पे मैंने आप लोगों को अपडेट दिया था कि banknifty का जो पुट कॉल रेशियो है सुबह साढ़े दस बजे ये वन पॉइंट फाइव हो गया था। जनरली हम लोग क्या देखते हैं, जो nifty का पुट कॉल रेशियो होता है 1.4 के आसपास जो है ओवरबॉट होना शुरू हो जाता है। banknifty का जो है बुलिश रन्स में 1.5 तक भी जो है हम लोगों ने पुट कॉल रेशियो को जाता हुआ देखा है, but this is not sustainable. जैसे 0.6, 0.5 का पुट कॉल रेशियो ज्यादा टाइम तक सस्टेन नहीं कर सकता, इसी तरीके से 1.5 के आसपास के पुट कॉल रेशियोज जो हैं वो ज्यादा दिन तक सस्टेन नहीं कर सकते। अच्छी चीज क्या है banknifty के लिए कि कल ही इसकी एक्सपायरी है, तो कल ही सारे कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो जाएंगे। बट अभी भी अगर हम देखें डे एंड होने पर, तो banknifty का पुट कॉल रेशियो 1.55 है, तो ओवरबॉट जोन में डेफिनेटली banknifty का पुट कॉल रेशियो हमें दिखा रहा है। पुट कॉल रेशियो क्या होता है, कुछ लोगों का सवाल होगा, तो इसका मतलब है कि ज़्यादा पुट राइटिंग हुई है कॉल राइटिंग के मुकाबले। इसका मतलब अगर जैसे हम बोलते हैं ना शॉर्ट कवरिंग ट्रिगर हो गई, वो कवरिंग ट्रिगर करने के लिए अब मार्केट के पास शॉर्ट्स बचे नहीं है, क्योंकि banknifty में पुट्स जो है वो ज़्यादा राइट हो गई। तो कल के लिए एक पॉइंट जो banknifty को दिक्कत दे सकता है वो यही रहेगा। अगर कल banknifty में थोड़ी बहुत दिक्कत आनी है, चाहे वो ग्लोबल की वजह से आए, ग्लोबल पिक्चर की वजह से आए या गैप अप हो जाए उसके बाद आए, तो वो एक ही रीज़न होगा, वो होगा पुट कॉल रेशियो जो 1.5 1.6 के आसपास है। तो इसके ऊपर हम लोग डेफिनेटली आप लोग वॉच आउट करके रखना, कल बैंक्स में मत फंसना, दिक्कत हो सकती है, ठीक है। आज जो न्यूज़ फ्लो था, जो रेटिंग अपग्रेड हुआ था HDFC bank का, इन्वेस्टर मीट से पॉजिटिविटी सारे banking stocks में आई, अपार्ट फ्रॉम आईसीआईसीआई, कोटक दो परसेंट, HDFC bank पौने तीन परसेंट, एक्सिस ढाई परसेंट, सब कुछ ऊपर था। तो इस चीज़ के ऊपर थोड़ा ध्यान रखेंगे। तो कल के लिए एक स्विंग बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला तो ये है हमारा forty seven thousand two hundred, one eighty से लेकर two twenty five, forty seven one seventy five से लेकर टू ट्वेंटी फाइव एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर ये ब्रेकआउट होता है तो बहुत अच्छा एक मोमेंटम जो है वो banknifty को दोबारा से जो है वो ऊपर लेके जा सकता है। और पोजिशनल मैं बात करूंगा, कल की मैं बात नहीं कर रहा क्योंकि you never know, हो सकता है गैप अप से ही ये ब्रेकआउट हो जाए, बट ऑनेस्टली मैं चाहूंगा कि कल थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आए, आ, मतलब कल थोड़ा साइडवेज जो banknifty जाए तो बेहतर रहेगा। वरना अगर इस पुट कॉल रेशियो में ये गैप अप करके ऊपर जाने की कोशिश करता है तो ब्रेकडाउन फेलियर का और कोलैप्स होने का जो है, मतलब क्या हो सकता है ना, अगर इतने हाई पुट कॉल रेशियो में ये ऊपर जाने की कोशिश करेगा ना तो यहाँ पे ब्रेकआउट फेलियर का चांस जो है वो आगे चल के बढ़ सकता है, मतलब एक दो दिन में। तो इसके ऊपर थोड़ा ध्यान रखेंगे हम लोग। अगर ये ब्रेकआउट सस्टेन करता है forty seven two twenty five के ऊपर, तो forty seven thousand nine hundred के आसपास तक का जो गैप है ये banknifty पोजिशनली फिल करने की कोशिश करेगा और काफ़ी तेज़ी से फिल करने की कोशिश करेगा। तो इसके ऊपर हम लोग डेफिनेटली वॉच आउट करेंगे। पंद्रह मिनट चार्ट अगर मैं लगाता हूं तो हम लोग यहाँ पे स्विंग्स ढूंढते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो है स्विंग्स ही खोजेंगे। तो मेरे लिए जो इंपॉर्टेंट स्विंग अभी banknifty में दिखाई दे रहा है वो आप क्लियर कट देख सकते हैं, वो है forty six thousand seven fifty. Forty six seven fifty के नीचे अगर ये आता है, फोर्टी सिक्स सेवन एट्टी से लेकर सेवन फिफ्टी की रेंज, इसके नीचे आता है तभी हम शॉर्ट के बारे में सोचेंगे, ठीक है। अगर इसके नीचे आ जाता है, इसके नीचे गैप डाउन कर देता है तो डेफिनेटली बाजार जो है वो वीकनेस शो करेगा और उसके बाद जो है banknifty दोबारा से फोर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड की तरफ बहुत आराम से आ जाएगा, ठीक है। इसे जल्दी नहीं लगेगी भाई, जितनी जल्दी ऊपर गया उतनी जल्दी नीचे भी आ जाएगा। तो इसके ऊपर थोड़ी हम लोग नज़र रख के चलेंगे। nifty की बात कर लेते हैं। nifty की जो है ऑल टाइम हाई दोबारा से लगा है, क्लोजिंग भी काफ़ी अच्छी हुई है।
तो व्यू अभी भी सिमिलर है जो कल के लिए था। nifty में वीकनेस तभी आएगी जब ये वाला स्विंग जो है वो टूटेगा। ये स्विंग है अपना बाईस हज़ार चालीस पचास का। जब तक आप बाईस हज़ार चालीस पचास के ऊपर हैं, क्योंकि यहाँ पे इसे बहुत रेजिस्टेंस मिला था, अगर आप इस एरिया में देखें तो बहुत स्टिफ रेजिस्टेंस इस एरिया के आसपास जो है वो banknifty को, nifty को मिला था। अब उसके बाद मंडे को इसने जो है यहाँ पे ट्रैपिंग करने की कोशिश करी, देन ऊपर गया। कल जो है आज भी इसने यहाँ पे सपोर्ट लेने की कोशिश करी, कल शाम को जो है यहाँ पे सपोर्ट लेने की कोशिश करी, तो ये मल्टीपल पॉइंट्स जो है यहाँ पे कनेक्ट हो रहे हैं। तो अगर nifty को आपको शॉर्ट के बारे में सोचना है तो बाईस हज़ार पचास ही एकमात्र जो है वो जगह है जिसके नीचे nifty वीक होगा, बाईस हज़ार चालीस पचास के नीचे। nifty में अच्छी चीज़ क्या है, nifty का पुट कॉल रेशियो अगर मैं देखता हूं तो वो वन पॉइंट वन सिक्स के आसपास है, इस, इसका मतलब न्यूट्रल है। अभी भी शॉर्ट्स nifty में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में है। तो ऊपर के टारगेट अपन क्या लेके चलेंगे, ऊपर के टारगेट एक बार के लिए मैं सीपीआर लगाता हूं तो सीपीआर में जो मेरे को पहला एक डिसेंट टारगेट दिखाई दे रहा है वो दिखा रहा है, दिखाई दे रहा है बाईस हज़ार दो सौ पिचहत्तर, और उसके ऊपर अगर निकलता है तो बाईस हज़ार तीन सौ पैंसठ तक के टारगेट जो है वो पोजिशनली हमको दिखाई दे रहे हैं ऑन द अपसाइड में। शॉर्ट का ट्रेड बीस हज़ार, बाईस, बाईस हज़ार पचास के नीचे ही बनता हुआ दिखाई देता है। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।